भीर स्टुडेंट्स चलिए हम लोग चलते हैं क्लास 12 के लिए सब्जेक्ट मैथेमेटिक्स को पढ़ना सूरू करता हैं जैसा कि जानते हैं आप 12 क्लास में हम लोग मैथेमेटिक्स में exercise 7.5 7.5 exercise के questions के लिए हम लोग ready हो गये हैं क्योंकि पिछले class में हम लोगों का theory जो है खतम हो चुका है ठीक है चलिए अब हम लोग जो theory में पढ़े थे कुछ PF का integration PF मतलब partial fraction का integration हम लोगों ने सिखा था वहाँ पे हम लोग ये सिखे कि अगर द्विघात समीकरन के किसी form में रहेगा तो उसको कैसे हम लोगों को तोड़ना है चलिए example के तोर पे कुछ questions को हम लोग करते हैं और बहुत बढ़ी है समझेगा examples के question को वही integration करना रहेगा उपर x रहेगा और नीचे x प्लस 1 रहेगा और x प्लस 2 रहेगा ठीक है ध्यान दियो अच्छा से into dx तो देख लो भई अगर हम लोगों को ऐसा integration मिलेगा तो हम नीचे वाला को अक्सर देखेंगे नीचे वाला को आप देखिए तो पता चल रहा होगा आपको कि a भी एक गुननखंड में है य भी गुननखंड में है तो अगर ऐसा रहता है तो हम लोग करते क्या है तो a बटा इतना में तोड़ते हैं और b बटा यानि कि अलग अलग तोड़ देते हैं तो यहाँ पे आप पूट कीजिए क्या पूट करना पड़ता है तो किसका integration करना है तो x बटा x प्लस 1 और x प्लस 2 अगर नीचे में अगर दूगो पार्ट गुननखंड में रहता है हम आपको बताया है कि नीचे अगर दूगो गुननखंड में रहता है तो इसको दो पार्ट में तोड़ा जाता है एक ठो ए बटा में x प्लस 1 जो मने रहेगा और प्लस b बटा x प्लस 2 ठीक है अब क्या करना है कि अब दोनों को साथ लेकर चलना है तो इधर साथ लेकर चलेंगे तो x बटा x प्लस 1 और x प्लस 2 दोस्तों करना का है यहांसे कि अब आपको a और b का मान निकालना है समझ में आ रहे है तो अब इधर से भी आपको इसका इसका telephoneüs लेना है तो लेंगे तो क्या बनेगा x प्लस 1 और x प्लस 1 कटेगा तो क्या बचेगा यहांपे x plus 2 और इस x plus 2 को a के साथ गोना करेंगे तो क्या बनेगा a into x plus 2 ठीक है और plus फिर x plus 2 से x plus 2 कटेगा तो क्या बचेगा b into x plus 1 ठीक है अब क्या करते है हम लोग नीचे नीचे वाला से मोजाता तो नीचे नीचे वाला को काट देता है तो इधर क्या बच रहा है सिर्फ सिर्फ बच रहा है x और इधर क्या बच रहा है तो a को x से गोना के जे तो ax a को 2 से गोना के जे तो कितना होगा 2a और b को x से गोना के जे कितना होगा bx b को 1 से गोना के जे कितना होगा b ठीक है अब देख लो यहां से अपना दिमाग लगाना है इधर में x का गुनांग क्या है इधर x का गुनांग a है here x का गुनांग कितना है one और इधर x का गुनांग कौन कौन सा है तो x वाला पार्ट यहां है और x वाला पार्ट यहां है तो x जो है हमेसा x वाला का बराबर होता है य हाँ बिना एक्स में कितना हो सकता है तो बिना एक्स वाला 0 हो सकता है ना भई अरे एक्स को तो एक्स प्लस 0 लिख सकते ना है तो एक्स का हम लोग अभी देख रहे हैं एक्स का गुनांग कितना है वन और इधर एक्स का गुनांग दूगो है एगो ए है और एगो प्लस में भी है तो यह हो जाएगा हम लोगों को समीकरा नंबर एक टिक है और इधर बीना एक्स वाला कौन है तो इधर जीरो है और इधर बीना एक्स वाला यहने कि कॉंस्टेंट अब क्या करना है कि इस दोनों समिकरण से ए और बी कमान निकालना है समझ में रहा है तो अब हम लोग इसको लिख सकते हैं पलस B बराबर में 1 और इसको लिख सकते हैं 2A पलस B बराबर में 0 और sign अगर change करेंगे तो कितना होगा जरा sign change करेंगे तो ये तो cut गया और A और minus 2A मिलकर हो गया minus A बराबर में 1 इसलिए A का भेलू हम लोगों को पता चल गया कितना minus 1 ठीक है अब A का भेलू minus 1 पता चल गया तो B का वेलू कितना होगा भई समझना रहा है बी का वेलू कितना होगा तो वी का वेलू देख लो भई अब समी करण एक से तो from equation 1 equation 1 क्या है तो equation 1 है A पलस B बराबर में 1 और A का मान अभी अपने लोगों को आया हुआ है minus 1 तो एक जगा पर minus 1 इसलिए बी का भालू कितना हो जाएगा तो अब करना कुछ नहीं है सबसे पहले इस exercise में आपको तोड़ने आना चाहिए और तोड़ने के लिए हम आपको बता दिया है कि अगर नीचे वाला को देखना है जैसा situation रहेगा उसी हिसाब से हम लोग तोड़ते हैं ठीक है अगर मान लिया कि नीचे भूगू रहेगा और दुनों किसमे रह दोड़ेगा तो द्विघात समिकरन का ऊपर एक बी एकस प्लस सी तूटता है ठीक है हम बताएंगे वैसा situation चलिए खेर ए और बी का वहलू निकाल देना है अब दूस्तों अगेन कहां लिखना है अगेन इंटिग्रेशन किसका करना था एकस प्लस एकस प्लस वन एकस प्लस टू एकस बटाए एकस प्लस वन एकस प्लस टू डी एक अब इसी के जगा पे हम लोग क्या लिखें है इसी के जगा पे किसके जगा पे एकस प्लस देखलो नों भाई हमको क्या करना था एकस बाई एकस प्लूस डू डिकाना इंटिग्रेशन करना था इंटिग्रेशन अब इसी को को ना हम लोग दूग पाट्चमेट तोड़े हुए हैं कौन सामें सिक स्कालिक किया है इतना ही किना बराबर इतना किया है कितना तो एबेटा एक्स प्लस वन स्ट़इब बेटा x प्लस 2 और पूरा का dx अब क्या करेंगे भई तो a का तो value हम लोगों को निकला हुआ है a का value कितना minus में 1 तो a का value minus 1 आया तो minus 1 बटा x प्लस 1 प्लस b का value कितना आया तो b का value 2 बटा x प्लस 2 a और b के जगा पे रख दिए into dx यानि कि जितना के form में तोड़ेंगे हम लोग उतना के जगा पे ये रख देंगे a और b रख दिए a का मान रख दिए b का मान अब हम लोग जानते हैं न भई कि अगर integration प्लस में रहेगा या minus में रहेगा तो अलग अलग कर सकते हैं तो इसको अगर तोड़ेंगे तो minus 1 तो बाहर आ जाएगा minus को बाहर कर लिजे तो integration के अंदर हो जाएगा 1 by x प्लस 1 into dx और यहां से 2 को जदी बाहर निकाल लेते हैं तो प्लस हो जाएगा 2 integration से बाहर 1 by x प्लस 2 into में dx समझ में आ रहे हैं अगर एचीज समझ में आ रहे हैं तो बहुत easy way में हम लोग कर सकते हैं कैसे बना सकते हैं भई तो देख लो अब एक formula होता है integration का 1 by अगर x रहेगा integration तो दोस्तों इसको हम लोग लिखते हैं log x क्या लिखते इसको log x लिखते हैं उसी तरीकर से 1 बटा x प्लस 1 है तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं इसको लिख सकते हैं minus log x plus 1 समझ में आ रहा है उसको अगले पेजम में दिखा देते हैं इसको minus को minus लिखेंगे और 1 by x का होता है log x तो 1 by x plus 1 का क्या होगा log x plus 1 clear और यहाँ पर 2 है तो 2 बाहर ही रहेगा 1 by x plus 2 का होगा क्या log x plus 2 तो कुल मिला कर यहां हम लोगों को क्या निकला यहां निकला minus log x plus 1 क्योंकि 1 by x का log x log x होता है plus 2 log x plus 2 और plus में क्या करेंगे हम लोग C करेंगे और एक properties होता है दोस्तों properties कैसा होता है देख लो अब इतना पर answer करेंगे कभी भी गलती नहीं होगा यह हम लोगों का static answer है लेकिन जब book में answer match करेंगे तो उसमें log का कुछ rule नियम बताया होगा हम लोग सिखे हुए है कि log अगर रहे M और उसके पहले अगर N रहे log M रहेगा लेकिन उसके पहले N रहेगा तो जो पहले वाला जो रहता है वो power में चोड़ जाता है ठीक है तो हम लोग इसको minus log X plus 1 को X plus छोड़े log के पहले 2 है तो हम लोग क्या करेंगे log X plus 2 का hall square हो जाएगा और plus में C सबज मैं रहे यहाँ तक भी आंसर करेंगे कभी दिकत नहीं होगा लेकिन यहाँ पे कुछ rule नियम लगा देता है log का log के पहले 2 था तो यह rule होता है log का कि 2 कहां चला जाता है power में अब इसी को हम लोग पहले प्लस वाला को लिख सकते हैं तो log X plus 2 का hall square माइनस log X plus 1 प्लस में C इसको पहले लिख दिया इसको बाद में लिख दिया उससे कोई दिकत नहीं है ऐसा इसलिए क्या क्योंकि एक और rule होता है log का log अगर M रहे और minus log अगर N रहे तो log हो जाता है M बटा N यानि कि अगर दो लोग का माइनस रहे समझ में आ रहे दो लोग अगर माइनस में रहेगा तो हम लोग उसको डिवाइड कर देता है देख लो log के अंदर इतना है और minus है log के अंदर इतना इसको हम लोग लिख सकते हैं log x plus 2 का hall square divided by x plus 1 यानि कि यहाँ पर क्या हो गया डिवाइड हो गया अभी डिवाइड हो गया प्लस यहाँ पर mode view लिख सकते है mode view होता है तो इस तरीके से हम लोगों का book के answer से match करता है चलिए एक और question दिखाते है अब समझ पा रहे हैं कैसे question को करेंगे question कुछ इस तरीके से है 2 by 1 plus 1 minus x 1 minus x into 1 plus x square देख लिजे into dx सबसे पहले करेंगे क्या दोस्तों ऐसे सवालों में आप देख पा रहे होंगे कि नीचे क्या है एक रैखी की समिकरन है और एक द्विघात समिकरन है तो इसको तोड़ने का तरीका हम लोग सीखे हुए कि जब अगर एक जो है नीचे में अगर रैखीक समिकरन रैखीक और द्विघात तो समझे थे नहीं ये रैखीक समिकरन गुना में है और ये द्वीघात समिकरन गुना में है तो अगर दोनों अगर गुना में रहेगा नीचे में हर में तो हम लोग इसको पूट करते हैं 2 बटा 1-X 1-X इसको तोड़ने का तरीका देखे थे कि ए बटा में तोड़ लेंगे जो रैखिक समिकरन है गुना में 1-X था 1-X तोड़ लिए प्लस जो द्वीघात समिकरन रहता है उसके उपर तोड़ते हैं हम लोग BX प्लस C ठीक है BX प्लस C और बटा में क्या 1 प्लस X स्कुर ठीक है अब क्या करना है आपको A, B, C का भेलू यहां पर तिन गुर्णा हुआ तो A, B, C का मान निकालना है अब A, B, C का मान तो इधर हो गया LCM 1-X और 1 प्लस 1 प्लस X स्कुर अब यहां पर भी आप अगर LCM लेंगे तो 1-X और 1 प्लस X स्कुर होगा अब 1-X से 1-X कटेगा तो A के गुना में क्या होगा 1-1 प्लस 1-X स्कुर और प्लस इस B, X प्लस C के गुना में क्या होगा तो 1-X स्कुर से 1-X स्कुर कटेगा तो क्या बचेगा 1-X ठीक है अब नीचे वाला नीचे वाला तो पुरा कैंसल हो गया तो उपर में बच क्या राया देखिए उपर में बच राया टू is equal to तो इस इक्वल टू A को 1 से करो तो बनेगा A Plus A को X स्क्वार से करो तो क्या बनेगा? AX स्क्वार पिर यहां पर देख पार होंगे BX को 1 से करो बी एक्स को एक बार माइनस एक से करेंगे तो बी एक्स को वन से करेंगे तो क्या होगा बी एक्स और इसी बी एक्स को माइनस एक से करेंगे तो माइनस बी एक्स स्कुर्ण ठीक है और इसी सी को वन से करेंगे तो क्या होगा सी और इसी सी को माइनस एक्स से करेंगे तो माइन चल रहा है कि इधर तो X square भी है लेकिन इधर X square है नहीं है तो इधर X square वाला कुछ नहीं है 0 है लेकिन इधर X square वाला कौन है तो X square यहां है X square यहां है तो X square का गुनांक A हो गया और यहाँ X square का गुनांक – B हो गया तो A – B बराबर 0 एक पहला समिकर समझ रहे हैं चलिए अब अब आप X square का तो मामला खतम अब X का देखे तो इधर X में है बराबर के LHS में देखिए तो X वाला कुछ है नहीं है 0 है और इधर X में कौन कौन सा है तो एको X में यह है एको X में यह यानि X का गुनांग के यहां पर B और यहां पर minus C यह होगी आपका समीकरा नमबर 2 और बिना X वाला यानि कि constant इधर कौन है 2 और इधर constant constant का प्रषान है कि जिसमें X नहीं लगा रहे तो X किसमें नहीं है तो constant इधर A है और C है ठीक है तो यहां से आपको यह समिकरन नमबर 3 मिल गया अब आपको दिमाग लगाना यहां से कि तीनों समिकरन का यूज करके आपको A B C का मान निकालना है तीनों समिकरन से अब यहां पर लोगों को टॉफ बन जाता है कि कोई से निकालेंगे सर पत्ते नहीं चलता है ठीक है अब करेंगे क्या यहां पर सिंपल वे में आप सेकेंड और थर्ड से चलिए फ्रॉम इकवेशन फ्रॉम इकवेशन सेकेंड एंड थर्ड ठीक है सेकेंड और थर्ड से चलिएगा तो B माइनस C बराबर 0 और एगो होगा A पलस C बराबर में 2 अब यह दोनों के स्वाल किजिएगा तो एगो माइनस में पलस में कट गया तो इधर क्या बचरा होगा A पलस B चाहे B पलस A लि क्योंकि तिन समीकरन तो पहले ही मान लिए थे अब क्या करना है आपको फ्रॉम इकवेशन फ्रॉम इकवेशन वान एंड फूर से चलिए देखिए अब कौन कौन सा समीकरन से चल के निकालिएगा यह आप पर निर्वर करता है कि आप किस कौन सा मेथड से तीनों का मान निक अब करना क्या है कि one और चार से चल रहा है तो one number क्या है a minus b बराबर 0 और चार number क्या है तो a plus b बराबर 2 अभी minus b minus b खतम minus b plus b तो a और a मिलके 2 बराबर में 2 तो a का value कितना हो गया इका वैलू हो गया one नहीं एक का वैलू कितना हो गया one जब ऑगा वह रहीं हो गया तो अब सामी करन एक मिल जर्ट से चलिये और बीसक्ता लाग लिजिए एक का वैलू कितना हुआ तो आप सामी करन एक से चलिया if from equation one from equation किया है तो a minus b b parameter 0 तो एक वहलू 1- b बराबर में 0 तो इसलिए minus b is equal to कितना होगा इसलिए b का वहलू कितना आया तो इसलिए b का वहलू कितना आया ताके तीनों का वेलू आसानी से हम निकाल सके, वहीं नहीं, यहाँ पे हम लोगों को 4-4 समीकरन में मिल सकता है, कोई दिखत नहीं है, कितना समीकरन मिल जाय, लेकिन आपको क्या करना है, कि जितना अन्नोन वेलू आएगा, हो सकता है कि अभी तक के A, B, C मिला है, बाद में ABCD भी मिले कुछ भी मिले हम लोगों को क्या करना है ए बी सी का वेलू निकालना है चाहिए कोई समीकरण से चलो कहीं सभी कई तूट करो तो अब हम लोग कौह सा समीकरण से चल रहे हैं फ्रोम एकवेशन 2 तभी नसी का निकलेगा तो एकवेशन नुमबर 2 से चल रहे हैं तो दूसरा एकवेशन क्या है दिखाते हैं बी माइनस सी बराबर 0 तो चलो यहां पर देख लो यहां पर है बी माइनस सी इक वल्टू जीरो अब बी के वेलू कितना है है 1-C का C रहेगा तो माइनस C बराबर 1 है इधर जाएगा तो माइनस 1 इसलिए C का वेलू वी कितना आ गया 1 तो दोस्तों यहां से हम तीनों का वेलू निकाल लिए A का, D का, C का उसके बाद क्या करना है Now सवाल क्या था हम लोगों का 2 by 1-X बटा 1 प्लस एक्स स्क्वार 1 प्लस एक्स स्क्वार इंटू में Dx अब इसी सवाल को न हम लोग तोड़े थे कैसे तोड़े थे वई तो A बटा 1-X प्लस बटा 1 प्लस एक्स स्क्वार और पूरा का Dx ठीक है अब यह जो अलग अलग प्लस में है करेंगे क्या तो दोनों को हम अलग अलग तोड़ सकते हैं इंटिग्रेशन में फिलहाल हम A, B, C का वैलू रख लेंगे तो A का वैलू कितना है वई वन शरी एक वैलू हाँ एक वैलू वन आया तो यहां हो जाएगा 1 by 1 minus 1 minus x ठीक है और प्लस B का वैलू 1 है और C का वैलू 1 है तो B को 1 रखेंगे तो 1 into x तो यहां हो जाएगा x plus 1 बटा 1 plus x square ठीक है और पूरा का dx दोस्तों अब करेंगे क्या यहां पर हम लोग simple way में कि अब हम लोग इसको simple way में आराम से कर सकते हैं इसको जैसे कि आप जानते हैं integration यह तो ठीक है 1 बटा 1 minus x plus यह जो plus में है x plus 1 है इसको भी तो हम अलग-अलग तोड़ सकते हैं x by 1 plus x square और plus 1 by 1 plus x square यह निकि x plus 1 था इसको भी हम लोग अलग-अलग तोड़ दियें तो पूरा का क्या हो गया dx अब हम लोग एक rule सिखे हो गया कि अब यह जो plus है तो integration भी अलग-अलग हो सकता है 1 बटा 1 minus x dx plus x बटा 1 plus x square dx plus 1 by 1 plus x square dx अब इसको आप अलग-अलग solve किजे इसको आप i1 मान लिजे इसको आप i2 मान लिजे इसको आप i3 मान लिजे और i1, i2, i3 का value निकाल कर और सब को जोड देंगे तो अब आप i1 से चलिए तो i1 क्या है तो 1 बटा 1 minus x into dx अब देखो 1 by x का होता है log x तो यहां हो जाएगा log x यानि कि 1 minus x लेकिन x का गुनांग क्या है minus 1 तो minus 1 से divide हो जाएगा तो यह हो जाएगा सिर्फ i1 का अब i2 चलिए तो i2 कैसे करेंगे तो 1 by 1 plus x square into dx तो इसमें आप क्या करिए कि नीचे वाला को t मान लिजे तो 1 plus x square को t मान लिजे अब कुछ भी यहां पर करना है लेकिन तीनों को अलग-अलग करना तो 1 plus x square को t तो यहां हो जाएगा तो 2x dx is equal to dt तो x dx is equal to dt बटा में 2 ठीक है तो ऊपर हो गया x dx तो ऊपर रख सकते हैं dt बटा टू और नीचे लिख सकते हैं t तो यहां हो जाएगा integration उपर हो जाएगा dt बटा 2 और बटा में t तो यहां लिख सकते हैं 1 by 2 को बाहर कर देंगे तो 1 by t dt और 1 by 2 को बाहर करेंगे तो 1 by t का integration क्या होगा log t और log t को हम लोग क्या माने थे 1 plus 100 स्क्वार ठेक है इस तरीके से i2 भी निकल गया अब i3 देखिए तो i3 क्या है तो i3 है हम लोगों का integration 1 by 1 plus x स्क्वार ठेक है इन्टू डी एक्स तो 1 by 1 plus x स्क्वार का integration क्या होगा तो इसका होता है फर्मूला यह होता है 10 inverse x तो अब तीनों को एक साथ कर दीजे और तीनों को जब एक साथ हम लोग कर देंगे वही हम लोगों का answer हो जाएगा यानि कि फाइनली हम लोग करेंगे क्या i is equal to sorry i is equal to i1 plus i2 plus i3 i1 का value कितना है तो minus log 1 minus x plus i2 कितना है तो 1 by 2 log 1 plus x स्क्वार और i3 कितना है 10 inverse x plus में c तो इस तरीके से हम लोग दोस्त इसको problem को solve करते हैं यानि कि यह जो exercise है यह बहुत important है और इसमें दिमाग लगाने वला है कि आप पहले उसको तोड़ना सीखिए तोड़ने के बाद ABCD का value निकाले निकालने के बाद आप उसको integration कीजिए तो that is a very very most important for your thinking power कि बहुत बढ़िया है कि आप कैसे सोच पाते हैं तो और वहां से कुषुषन को देखना है ठिक है और ट्राइ करना है कि कोशन बन पा रहा है नहीं बन पा रहा है फिल्हां हम 7.5 एक्सेस कि कुश्शंस के लिए अगले दिन से स्टार्ट करेंगे तो दोस्तों आज के लिए इतना ही फिर मिलते अगले क्लास में थफतक के लिए धन्यवाद